हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप करते हैं कि आप सब बढ़िया होंगे। तो आज के किचन ब्लॉग में है कुछ खास, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज बनाएँगे देखिए मिर्च का चटपटा सा अचार। ये वीडियो आपको मेरे नेक्स्ट ब्लॉग में मिलेगी। तो सुबह की हो चुकी है शुरुआत झाड़ू के साथ। पहले निकालेंगे सारे में से झाड़ू। सुबह उठ के ब्रश करके मुँह हाथ धो के सबसे पहले लगाते हैं झाड़ू। झाड़ू लगाने के बाद के लिए चलिए रसोई में, रसोई को भी साफ़ कर लेते हैं। तो देखिए सारा अच्छे से क्लीन अप हो चुका है। तो अब चलते हैं फ्रिज की तरफ। फ्रिज से निकाल लेंगे दूध चाय बनाने के लिए। तो थोड़ा सा दूध मैं रात को रख देती हूँ चाय के लिए, इतना सुबह का दूध आता है। बस स्कूल में जल्दी जाना होता है तो इसलिए थोड़ा दूध हम बचा के रखें, रखते हैं रात को। तो देखिए दूध को मैंने एक पतीले में डाल लिया है। अब इसमें मैंने रख दिया चाय बनने के लिए। तो अदरक को कस के रख डाल देंगे। सुबह की भाग दौड़ में सारे काम जल्दी जल्दी करने होते हैं। तो देखिए अदरक मैंने कस के डाल दिया। अब डाल दिया इसमें चाय की पत्ती और डाल देंगे चीनी और चाय को ढक के पका लेते हैं। तो इधर हमारी चाय पक रही है, तो दूसरी तरफ हम लगा लेंगे आटा। तो देख तो देखिए परात ले लिया, उसमें मैंने आटा छान लिया। अब इसमें हम डाल देंगे नमक। आज बनाएँगे मसाले वाली रोटियाँ या पराठे, तो इसमें मैंने नमक डाल दिया, हल्दी डाल दूँगी, थोड़ी सी डाल दूँगी लाल मिर्च पाउडर। आप चाहे थोड़ी अजवाइन भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करके इसका लगा लेंगे हम आटा। तो इधर देखिए चाय भी हमारी अच्छे से बॉईल होने लगी है, तो गैस को थोड़ा धीमा कर देंगे और चाय को अच्छे से पकने देते हैं। तो आटा भी मैंने लगा लिया था। अब पी लेते हैं थोड़ा सा गर्म पानी। गर्म पानी पीने के बाद देखिए आज ये मलाई रखी है, इसका मैंने घी भी निकालना है। और ये है अचार वाली मिर्च, इनका अचार डालना है। तो अचार वाला ब्लॉग जो है वो आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा, अचार कैसे बनाते हैं और इसको किस तरह से काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो इनको मैंने एक बार अच्छे से धो के धूप में सुखा लिया था और कपड़े से पोंछ लिया है। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ।
तो देखिए मैंने एक आटे का पेड़ा ले लिया है और पहले बनानी है गाय की रोटी। सबसे पहली रोटी गाय को, दूसरी रोटी कुत्ते को और बाद में हम बनाते हैं अपने खाने के लिए नाश्ता। तो गाय की रोटी को तवे पर डाल दिया है। तो आज बनाऊँगी मैं पॉकेट पराठा, बिल्कुल प्लेन घी डाल के अंदर। तो पहले पेड़े से रोटी बना लेंगे, उसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा घी। तो देखिए गाय की रोटी बन चुकी है, उसके ऊपर घी लगा दिया, थोड़ी सी डाल देंगे चीनी, इसको रख देंगे। देखिए पॉकेट पराठे के ऊपर मैंने अच्छे से घी लगा लिया, अब इसके हम पॉकेट बंद कर देंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे kitchen vlogs recipes अच्छी लगती हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए पॉकेट मैंने बना लिया, अब इस पर हम थोड़ा सूखा आटा लगा के इसको हम बेल लेंगे। बच्चों को नई नई चीज़ें अच्छी लगती है, कभी आप तिकोना पराठा बना दे, कभी पॉकेट पराठा बना दे, कभी प्लेन रोटियाँ, कभी प्लेन पराठा, कभी चीज़ का पराठा, कभी आलू का पराठा, तो बच्चे लंच अच्छे से कर लेते हैं। तो देखिए पराठा बेल के मैंने तवे पर डाल दिया था, उस पर लगा दिया दोनों तरफ घी और पराठा हमारा अच्छे से बन के तैयार हो चुका है। इसी तरह से मैंने सारे पराठे बना लेने हैं। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। देखिए पराठे बन के तैयार हो रहे हैं। तो तैयार है पॉकेट पराठा अचार का, आम का अचार और साथ में गर्मा गर्म अदरक वाली चाय। तो आइए आप भी नाश्ता कर लीजिए। और फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। एक वीडियो को बनने में काफ़ी टाइम लगता है। तो देखिए दोपहर का टाइम हो चुका है, ग्यारह साढ़े ग्यारह का। तो मैंने आज बनाने हैं आलू की सब्ज़ी। तो आलू को बॉईल होने के लिए रख दिया है, तो इसका मसाला तैयार कर लेंगे। तो देखिए टमाटर, हरी प्याज और प्याज को मैंने काट लिया है और लहसुन और प्याज और हरी मिर्च को मैंने देखिए कूट लिया है। तो गैस पे कढ़ाई रख दी थी, उसमें डाल दिया सरसों का तेल, जीरा, हींग और प्याज। इनको अच्छा सा भून लेंगे। थोड़ी सी डाल दी है हींग। जब ये हमारे मसाले भुन जाएंगे तो इसमें हम डाल देंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट और इस मसाले को भी अच्छे से भून लेंगे। अब डाल दिया मैंने टमाटर। टमाटर डालने के बाद डाल दिया मैंने नमक ताकि टमाटर हमारे जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं। अब डाल देंगे कुछ सूखे मसाले, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर। थोड़ा सा डाल दिया किचन किंग मसाला। मसालों को अच्छे से मिला के भून लेंगे जब तक कि मसाला हमारा अच्छे से तेल ना छोड़ दे।
अब इसमें मैंने डाल दी हरी प्याज। हरी प्याज सर्दियों में खूब चलती है और ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है। इसकी चटनी भी काफ़ी स्वादिष्ट लगती है और सब्ज़ी वगैरह में भी काफ़ी टेस्टी लगती है। तो देखिए, एक मैंने हरी प्याज डाल दी थी और मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। देखिए, तेल भी छोड़ दिया इसने। तो जो आलू रखे थे उनको मैंने मैश कर लिया था और ये आलू जो हैं नए हैं तो ये अच्छे से घुलते नहीं हैं, थोड़ी मोटे मोटे से ही रहते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। पानी आप अपने अनुसार डाल सकते हैं। अगर ज़्यादा पतली सब्ज़ी चाहिए तो ज़्यादा डाल दीजिए और थोड़ी गाढ़ी गाढ़ी सी चाहिए तो कम डाल दीजिए। तो सब्ज़ी को ढक के पका लेंगे दस मिनट के लिए। तो सब्ज़ी का कलर देखिए कितना अच्छा आया है। अब इसमें हमने डाल दिया अमचूर पाउडर, चाट मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला। मसालों को मिक्स कर दिया है और दो से तीन मिनट पकाने के बाद ऊपर से डाल देंगे हरा धनिया। तो तैयार है आलू की टेस्टी और मज़ेदार सी सब्ज़ी। तो आलू की सब्ज़ी साथ में मट्ठा और प्लेन रोटियाँ। दोपहर का लंच हो चुका है तैयार। और कुछ रोटियाँ मैंने बना के रख दी थी ताकि बच्चे आएँ तो खा लें। बच्चों के स्कूल से आने का टाइम हो चुका है। तो कपड़े मशीन में डाल दिए हैं धोने के लिए। कपड़े और सुखाए आएँगे। देखिए पोछा भी मैंने लगा लिया, साफ़ सफाई हो चुकी है। तो कपड़े डालने आ गई हूँ छत पे, तो कपड़ों को डाल दिया है। तो सारे घर के काम ख़त्म होने में दो से तीन बजे का टाइम लग जाता है। तो देखिए घर की साफ़ सफाई भी हो चुकी है अच्छे से, बिल्कुल नीट एंड क्लीन। तो मेरा ये किचन ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।